सीयम राइज स्कूल के भूमी पूजन करने पहुंचे विधायक श्यामलाल दिवेदी नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंजिना और आप देख रहे हैं दा खबरतार न्यूज तो चली बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर हाल ही में सीयम राइज स्कूल के भूमी पूजन के अउसर पर विधायक श्यामलाल दिवेदी मुख्य अति थी रहे हलाकि जो कुछ एक महतपुन अउसर होना चाहिए था वह बेहद उदासीन बन गया ऐसे सिती को और भी आशर जनक बनाने वाली बात थी कि इस्थानिय निवासियों की विशेस अनुपस्थिती थी जिनके ऐसे महतपुन घटना में शामिल होने की आशा थी जिससे बहुत सारी कुर्सियां खाली ही रह गई और कुछ कुर्सियों की भरपाई स्कूल के बच्चों द्वारा की गई जैसे जैसे कारेकरम बढ़ता गया सपष्ट हुआ कि दर्शकों में प्रमुक रूप से पार्टी कारेकरता ही थे अगर पार्टी के कारेकरता को हटा दें तो भूमी पुजन को देखने के लिए केवन लगभग 30-40 व्यक्तियों की एक मामूली भीड ही बचती है जो विधायक जैसे कद्दावर नेता के समारों में जुडने वाली भीड से बहुत कम है इस सिया साबित होता है कि विधायक के काम से उस इलाके के लोग खुश नहीं है लगभग 49-40 करोड रुपए के अनुमानित बजट के साथ CMRISE School आधुनिक सुविधा से संपन्न भवन का निर्माड होगा इस भवन का निर्माड चात्रों के लिए कई महत्तपूर पहलूओं को ध्यान में रखते हुए बनाया जाएगा जो चात्रों के एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में महत्तपूर योगदान देंगे जैसे कि स्विमिंग पूल, रसोई, इंडोर गेम्स और अन्याधुनिक सुविधाएं शामिल है आरंबिक उद्गाटन में होने वाले उत्साह की कमी के बावजूद उम्मीद है कि यह स्कूल आखिरकार अस्थानिय समुदाई के लिए एक शिक्षा और विकास का केंद्र बन जाएगा अब तक के लिए बस इतना ही फिर हो गया आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ तब तक लिए नमस्कार और देखते रहे दा खबरदार न्यूज